राहुल गांधी जी मोटा मोटी चार बार इस प्रदेश में आ चुके और मैंने तो उस व्यक्ति को देखा है कि फ़ोन आता, कॉल छूट भी गया, मिस कॉल भी हो गया, तो वापस भी मैंने फ़ोन करते हुए देखा है। और कांग्रेस पार्टी के ऊपर के नेतृत्व के लोगों को एक बार बैठ के ढंग से बात कर लेनी चाहिए थी। ये एक तरह से राजद नेतृत्व ने कुछ जल्दीबाजी की है अपना चौथा कैंडिडेट देख। अगर गरीबों की पार्टी कांग्रेस पार्टी नहीं रहती तो गरीबी हटाओ नारा भी नहीं रहता। ये किसकी देन थी? इंदिरा गांधी जी के समय ही हुआ। बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हो, चाहे कोल इंडिया हो, बीएचईएल हो, बीईएल हो। आज देखिए कि मात्र तो गरीबों के कल्याण की ये बात न करें, दो दो करोड़ रोजगार देंगे। चलिए दो करोड़ का बात तो वैसे भी जुमला साबित हुआ था। हम भी जनता से ये कहेंगे कि हमारी सरकार बनाइए, एक दल के रूप में वो भी मांग रहे हैं। नियुक्ति पत्र शिक्षकों का बटा, आपने देखा कि पुलिस में कितनी भर्तियां हुई। अब जिसके साथ सत्ता में है पलटने के बाद, हाँ, उनके सामने भी वही समस्या आ रही। कांग्रेस पार्टी निश्चित रूप से जिलों में दौरा हुआ, परिवर्तन रैलियां हुई।
देखिए, कल देश के गृह मंत्री Amit Shah का बिहार दौरा हुआ और इस दौरे में जमकर जो है कांग्रेस और Lalu प्रसाद पर उन्होंने कटाक्ष किया है। वहीं उन्होंने कहा है कि कांग्रेस तो कभी गरीब की हुई ही नहीं और Lalu प्रसाद यादव पर भी कहा है कि ये तो कर्पूरी ठाकुर के अपमान करने वाले लोग हैं। तो हमारे साथ इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए कांग्रेस के विधायक संतोष कुमार मिश्र जी हैं। कैसे देखते हैं कल Amit Shah खूब गरजे हैं पालीगंज में?
देखिए, जहाँ तक कांग्रेस की बात है, जि जितना उन्होंने कटाक्ष किया या जो बातें कांग्रेस के बारे में बोली, हम्म, कांग्रेस तो हमेशा से एक ऐसी विचारधारा की पार्टी है कि जो सबको समाहित करके ले चली है और ये देश ने देखा भी है, हम लोगों ने भी देखा है, हम लोग उसी परिवेश में बड़े हुए हैं।
जी। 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 जी।
कांग्रेस को गाली देने का मतलब है कि जो हमारे इस देश में जितने भी बुजुर्ग हैं जो सत्तर पचहत्तर के ऊपर हैं, हम अमृतकाल मना रहे हैं आज़ादी का, जैसा कि मतलब सो कॉल्ड कहा जाता है कि पचहत्तरवें वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो अमृतकाल मना रहे हैं, तो पचहत्तर वर्ष से ऊपर के जितने भी लोग हैं, मुझे लगता है हमारे पिता हों, हमारे माता हों, हमारे कि, कितने लोगों के दादा दादी होंगे, नाना नानी होंगे, उन लोगों को ये सब बातें सुन के कितना घात आघात पहुंचता होगा, ये कल्पना भी नहीं की जा सकती है। चूँकि आज़ादी से लेके और अभी तक, जब तक कि इनकी सरकार 2014 में नहीं बनी थी, खासतौर से Amit Shah और मोदी जी के, मोदी जी और Amit Shah के, Amit Shah जी के नेतृत्व में जो सरकार बनी, तो कोसना तो इन लोगों ने शुरू किया। जहाँ तक गरीबों की पार्टी की बात है, अगर गरीबों की पार्टी कांग्रेस पार्टी नहीं रहती तो गरीबी हटाओ नारा भी नहीं रहता। इंदिरा जी के समय में वो नारा आया था। गरीबों की पार्टी अगर कांग्रेस पार्टी नहीं रहती तो जितने भी जितने भी संस्था आप देख रहे हैं, जितने भी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज आप देख रहे हैं, चाहे वो को कोल इंडिया हो, भेल हो, B H E बीईएल हो या अन्य जितने भी इंडियन ऑयल हो, ये तो पहले आप देखेंगे जितने कोल ब्लॉक्स थे सब प्राइवेट लोगों के पास थे, कुछ उद्योगपतियों के पास थे, जितने भी ये तेल के खदान थे वो भी उद्योगपतियों के पास थे। तो इसका इसका पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज में इसको टर्न मतलब इसको बदलना, ये किसकी देन थी? इंदिरा गांधी जी के समय ही हुआ। बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ इंदिरा गांधी के समय में ही हुआ। तो ये किसके लिए, ये राष्ट्रीयकरण अगर नेशनलाइजेशन आप करते हैं, पब्लिक सेक्टर एंटिटी बनाते हैं किसी को, तो ये किसके लिए किया जाता है? गरीब कल्याण के लिए और गरीबों के लिए ही न किया गया कि जिससे निजी संपत्ति न रहे, किसी एक व्यक्ति के हाथ में न रहे, किसी एक उद्योगपति का कोई मतलब उस पर कब्जा न रहे। और आज अगर देखा जाए, इन दस सालों का परिवेश देखिए, जितने जितने भी संस्थागत हमारे देश में संस्थागत इंस्टीट्यूशंस चल रहे थे, चाहे वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हो, चाहे कोल इंडिया हो, बीएचईएल हो, बीईएल हो, आज देखिए कि मात्र कुछ लोगों के हाथ में इन्होंने देना शुरू कर दिया है। पूरी तरह से निजीकरण और प्राइवेट प्राइवेटीकरण के पक्ष में ये लोग आ रहे हैं। जबकि जहाँ तक इनका जो इनकी जो भाषा रहती थी, जब हम सत्ता में थे तो इनकी भाषा स्वदेशीकरण की तरफ थी। का आज वो स्वदेशीकरण इनमें विलुप्त हो गया। तो गरीबों के कल्याण की ये बात न करें, गरीबों के बारे में और सभी लोगों के बारे में सबको समाहित करके ले चलने वाली अगर कोई पार्टी है तो वो कांग्रेस।
कल बिहार की जनता को धन्यवाद भी कह रहे थे और कह रहे थे कि मोदी जी को तीसरी बार मौका जरूर दीजिए।
निश्चित एक दल के रूप में निश्चित रूप से वो ये तो मांगेंगे ही लोगों से, लेकिन लोग उनके कामों को भी देखेंगे। जो वायदे किए गए थे चौदह में, और उसके बाद आप देखिएगा अगर कितने सारे बहुत सारे योजनाओं को इन लोगों ने ये नाम दे के किया कि स्टार्टअप इंडिया कर रहे हैं, मेक इन मेक इन इंडिया कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे योजनाएं, युवाओं को रोजगार देंगे, दो दो करोड़ रोजगार देंगे। चलिए दो करोड़ का बात तो वैसे भी जुमला साबित हुआ था, वो नहीं भी दे सके तो क्या दे रहे हैं ये तो दिखाना चाहिए था। मैंने तो दूसरे टर्म में देखना शुरू किया अभी अभी आठ साल जब उनके बीते तो कहीं नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं मोदी जी, रोजगार मेला नियोजन मेला लगा रहे हैं। तो इतने समय के बाद उनको याद आया, जबकि हम लोगों के पास तो हमने तो आंकड़े अब प्रस्तुत कर दिए हैं। तीस लाख नौकरियों का तो राहुल गांधी जी ने आंकड़ा प्रस्तुत कर दिया, वो भी सरकारी सेक्टर में, गवर्नमेंट के सेक्टर में। तो ये सब बातें ना करें, उनका उनका काम है। एक दल के रूप में हम भी मांगेंगे वोट, हम भी जनता से ये कहेंगे कि हमारी सरकार बनाइए, एक दल के रूप में वो भी मांग रहे हैं। लेकिन विशेषकर जब आप दस साल सत्ता में रह जाते हैं तो आपको अपनी उपलब्धि भी गिनानी चाहिए।
ठीक है, एक सवाल है कि अब एनडीए में क्रेडिट वार शुरू हो गया है।
आप
नीतीश कुमार भी अब जगह जगह पर पोस्टर लगा रहे हैं, नीतीश कुमार मतलब रोजगार, बिहार उनका परिवार है, एक तरफ एनडीए में बीजेपी के तमाम जो लोग हैं वो कहते हैं कि रोज़गार हमने दिया और जो है पूरा देश मेरा परिवार है।
तो ये तो स्वाभाविक था, हम लोगों पर तोहमत लगाया जा रहा था, है? जब हम लोगों ने कहना शुरू किया, महागठबंधन में तेजस्वी जी ने जब कहना शुरू किया, ये जो पंद्रह सोलह महीने की सरकार में हम लोग रहे इनके साथ, तो उसमें तो स्वाभाविक रूप से आपने देखा होगा कि कितने नियुक्ति पत्र बटे। एक ही बार में गांधी मैदान में दो दो लाख, ढाई ढाई लाख नियुक्ति पत्र शिक्षकों का बटा। आपने देखा कि पुलिस में कितनी भर्तियां हुई। उसके अलावा ये सब आंकड़ा अगर मिला लिया जाए तो मोटा मोटी आप देखें कि पाँच, साढ़े पाँच, पाँच लाख सड़सठ हज़ार के लमसम में अभी ये सत्रह महीने में रोजगार मिला। अगर उसके पहले ये जो सात लाख सतहत्तर हज़ार का आंकड़ा दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री जी, तो इसके पहले तो वो सत्ता में भाजपा के साथ ही थे, तो भाजपा के लोग भी तो क्रेडिट लेंगे ही ना उसका, निश्चित रूप से लेंगे। उस समय भी तो उप मुख्यमंत्री हुआ करते थे, तो अब तो वो सामने दिखाई पड़ रहा है। जो हमको गलत कहते थे, अब जिसके साथ सत्ता में है पलटने के बाद, हाँ, उनके सामने भी वही समस्या आ रही है जो पीछे की 2005 से लेके या 2006 से लेके अभी तक का जो गिनाया जा रहा है, अगस्त 9 अगस्त 2023 तक का जो अगर गिनाया जा रहा है, 22 तक का, तो 2022 तक तो हिस्सेदार थी भाजपा।
एक अंतिम सवाल है, क्या महागठबंधन में सब ठीक ठाक है? आपको एमएलसी की एक भी सीट नहीं मिली, वहीं आप ही के विधायिका ने प्रदेश अध्यक्ष पर भी कई आरोप लगाए हैं।
देखिए, ये उनकी निजी राय हो सकती है और मैंने सही से उनका बयान देखा नहीं है। जो राजा पाकड़ विधायक के बारे में आप बोल रहे हैं, तो मैंने अभी तक वो बयान सुना नहीं, देखा नहीं उस तरीके से, मेरे को भी कानों कान खबर ही मिली है। हम्म।
नहीं, वो कह रहे थे केंद्रीय नेतृत्व को बरगला रहे हैं अखिलेश प्रसाद सिंह।
नहीं, देखिए, ऐसा नहीं है। अखिलेश प्रसाद सिंह के आने के बाद, हैं, आप प्रदेश में देखेंगे, उनके अध्यक्ष बनने के बाद कांग्रेस पार्टी निश्चित रूप से जिलों में दौरा हुआ, परिवर्तन रैलियां हुई, बड़ी संख्या में लोग उनके मतलब कि उस रैलियों में, उन रैलियों में शामिल हुए। कई जगह तो मेरे ज़िले में भी हो चुका है, पूरे शाहाबाद में आप देखेंगे तो बड़ी संख्या में, हज़ारों की संख्या में लोग उन रैलियों में शामिल हुए और कांग्रेस की विचारधारा को आगे क्या करने वाली है कांग्रेस, इसको जाना लोगों ने। उसके अलावा आप जितना देखें, राहुल गांधी जी मोटा मोटी चार बार इस प्रदेश में आ चुके। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के जो प्रांगण में जो एक रैली हमने की थी राहुल गांधी जी के आने को, जब इंडिया गठबंधन की बैठक थी, उसमें भी आपने हुजूम देखा होगा। हम्म, उसके अलावा पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, सासाराम, हम्म, औरंगाबाद, कटिहार, ये जो ये जो दौरे हुए भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत, इसी के तहत पिछले साल जब भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी तो प्रदेश में हजार किलोमीटर की यात्रा उन्हीं के नेतृत्व में हुई। तो कैसे कह सकती हैं कि वो कमज़ोर कर रहे हैं? देखिए, हर किसी का कुछ ना कुछ निजी स्वार्थ हो सकता है।
आप लोग का फ़ोन उठाते हैं?
हाँ, निश्चित रूप से हमारा फ़ोन तो उठाते हैं, ये ये बहुत देखिए, कोई एक कोई नेता हो, कोई प्रदेश का अध्यक्ष हो, जब विधायकों को आप देख रहे हैं कितने सारे फ़ोन आते हैं हम लोगों को, हम लोगों को भी कभी-कभी किसी ना किसी का कॉल छूट जाता है। और मैंने तो उस व्यक्ति को देखा है कि फ़ोन आता, कॉल छूट भी गया, मिस कॉल भी हो गया, तो वापस भी मैंने फ़ोन करते हुए देखा है कई बार। हम लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है, कभी नहीं फ़ोन उठा फिर वापस फ़ोन किया। देखिए ये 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 मिल के ये बातें अगर कुछ है हमारे मन में तो पार्टी एक परिवार जैसी होती है, चाहे कोई भी पार्टी हो। और कांग्रेस पार्टी ने तो हमेशा जितना लोकतंत्र कांग्रेस पार्टी में है, मैं ये दावा करता हूँ, जो डेमोक्रेसी और जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन का कांग्रेस पार्टी में जि, जितनी मतलब कि आपको जितना भागीदारी मिलेगी, उस तरह की भागीदारी किसी और दल में नहीं मिल सकती है।
एमएलसी के सीट आप लोगों की।
नहीं, एमएलसी की सीट के बारे में हम्म, मैं बहुत ज़्यादा उस पर नहीं कह पाऊँगा, क्योंकि ये निर्णय होता है ऊपर से, और इसको अगर देखा जाए तो हम लोगों के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उनके नीचे जो जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन है, हाँ, तो उनसे तो अभी कोई हम लोग को निकट इसमें भविष्य में कोई बात नहीं हुई, लेकिन ये दुखद है, ये मैं मैं ये मानूंगा कहीं ना कहीं ऊपर का लैप्स है। ये प्रदेश अध्यक्ष की, वैसी प्रदेश अध्यक्ष ने तो मेरी जानकारी में पूरी जानकारी दी हुई थी, यहाँ से लिस्ट भी गया हुआ था कैंडिडेट्स का। हम्म, उसके अलावा रिपीट करना है नहीं करना है, प्रेमचंद मिश्रा जी की स्वाभाविक रूप से वो हमारी सीट थी, हमारे सत्रह विधायक थे और बीस इक्कीस विधायकों की ज़रूरत थी, तो निश्चित रूप से वो सीट आनी चाहिए थी। ये अगर देखा जाए, देखिए इतना मैं कमेंट नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन इसमें राजद को और कांग्रेस पार्टी के ऊपर के नेतृत्व के लोगों को एक बार बैठ के ढंग से बात कर लेनी चाहिए थी इस पे। इसमें तो कहीं ना कहीं ये चूक ऊपर के नेतृत्व से हुई है, मुझे लगता है। हम्म, लेकिन लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है, यहाँ से बाकायदे हम्म, जो उम्मीदवारी होती है, जो लोग मतलब कि उस सीट पे अपनी उम्मीदवारी कर रहे थे, जो वरिष्ठ लोग होंगे या वैसे लोग जो कि संगठन में ढंग से काम कर रहे हैं, चूँकि ये ये एक ऐसा पद है कि सांगठनिक लोगों को ही दिया जाता है अगर देखा जाए तो। तो जो संगठन में बहुत तन्मयता से काम कर रहे हैं उनको ये रिवार्ड के रूप में मिलना चाहिए था। ये कहीं ना कहीं, हालांकि मुझे लगता है कि कल प्रदेश अध्यक्ष जी फिर से वहाँ दिल्ली नेतृत्व के पास गए हैं और इसकी चर्चा निश्चित रूप से वहाँ वो कर रहे होंगे, और इसकी चर्चा हमको राजद नेतृत्व के साथ भी करनी चाहिए थी। ये एक तरह से राजद नेतृत्व ने कुछ जल्दीबाजी की है अपना चौथा कैंडिडेट देके।
चलिए, ये थे हमारे साथ कांग्रेस के विधायक संतोष कुमार मिश्र जी।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।